CM योगी ने मंत्रियों से क्यों पूछा किसको काम नहीं मिला? CM योगी के सवाल पूछने के पीछे क्या है बड़ी वजा? कैबिनेट और राचे मंत्रियों ने CM योगी को या दिया जवाब? जो अपनी पुरानी गलतियों से सीख ले असल में वही समझदार होता है यूपी के मुखे मंत्री के संदर्ब में अगर ये बात कही जाए तो कहना गलत नहीं होगा जुलाई में पिछली कैबिनेट की बैठक हुई थी उससे पहले सरकार विवादों में घिर गई थी याद होगा आपको क्योंकि योगी सरकार में राज्य मंत्री दिनेश खटिक ने दलित होने और काम ना मिलने का आरोप लगाते हुए इस्तीफा सौपा था लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी ये इस्तीफा दिनेश खटिक ने सीधे केंद्रिय क्रह मंत्री अमिश्या को भेजा था अब एक बार फिर से राज्ये मंत्रियों की बैठक हुई ऐसे में सीम योगी ने सभी के काम को लेकर एक सवाल दाग दिया ऐसे में जो जवाब मिला वो भी काफी दिल्चस्प रहा जवाब क्या था वो आगे आपको बताएंगे मगर इतना जान लीजिए कि इसी जवाब के भीतर एक संकेत और संदेश भी चिपा था जानते हैं क्यों क्योंकि ये संकेत सीधा दिल्ली हाई कमान तक भी पहुचना था कि योगी और उनकी कैबिनेट अच्छे से और समझदारी के साथ आगे बढ़ रही है चलिए अब ये भी जान लीजिए कि योगी ने ऐसा क्यों किया और कैसे और किस तरह से अपने ही राजे मंत्रियों पर सवाल दाग दिये धरासल राजे मंत्रियों की जो बैठक हुई उसमें सीअम योगी ने पहला सवाल ये पूछा कि किस किस को काम नहीं मिला ऐसे में सभी राज्य मंत्रियों ने एक ही स्वर में जवाब देते हुए कहा कि उन्हें तो काम मिल गया करीब एक घंटे तक ये बैठक चली और इसमें तमाम राज्य मंत्रियों और कैबिनेट मंत्रियों के साथ साथ विभाग्ये अफसर भी मौझूद थे इसी को लेकर सीम योगी ने अपने ही अंदाज से विभाग्ये कामकाच को लेकर अधिकारियों पर नजर रखने की सलहा भी दे डाली और ये तक कहे डाला कि अगर कोई अधिकारी काम नहीं करता तो सीम आफस में सीधा रिपोर्ट दे जिसके बाद एक्शन होगा यकीनन निशित तोर पर ये जो बैटक की गई इसमें सीम ने सभी मंत्रियों के काम को लेकर अपनी मंशा को साफ जाहिर कर दिया हाई कमान को भी संदेश दे दिया कि सब कुछ उनकी मुठी में है क्योंकि दिनेश खटिक के स्टीफे के बाद सरकार विवादों में आ गई थी सीम योगी पर विरोधी सवाल उठा रहे थे कि आखिर ऐसा कैसे हो गया ऐसे में आप देखना ये दिल्चस्प होगा कि आने वाले वक्त में तमाम कैबिनेट मंत्री राज्य मंत्री किस तरह से काम की रिपोर्ट सीम योगी को सौपते हैं और उसके बाद उनका रियक्शन क्या होता है खैर ये योगी का स्टाइल है ऐसे में सवाल अब आपके लिए कि आप ही बताईए योगी के काम करने का तरीका आपको पसंद है या फिर नहीं कमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर दीजेगा ये रिपोर्ट न्यूजवल इंडिया